आई एम क्लास 10 का मैथ पढ़ेंगे सिर्ट नमबर दो है सिर्ट नमबर दो का नाम है जो एडाबलू है तो लगाने के कोशिस करते हैं पहला संख्या को का कोश्चन है संख्या 156 का भाज गुरन खंड होगा 156 यह साल्ब कर लेते हैं पहला कोगा सब्सक्राइब तीन होजाएगा 9 अब 3 से काटते हैं एक हो जाएगा अब इसको कह रहा है कि 56 को किसी साबसे लिखा जाए तो दो कितना बार है दो एक है अदो बार है यहां 2 पर दो गात हो जाएगा जितना वार रहाएगा उतना गात लिख देगे इस पर भी एगात इस पर भी एगात अब मैचिंग करेंगे हम लोग इसमें से कौन सा मिला है तो दो गात कौन सा है यह आए यहां तो नहीं 11 13 है इसका मतलब यह वाला कोश्चन नमबर पहला साह मतलब सबसे पहले कह रहा है कि अब भाज गुण खंड होगा सबसे पहले गुण खंड निकालेंगे आइसमें कि कि meerूशन नम्बर को यह लिखा नहीं है जोन आ करेंग을 zodने यह एंसर हो गया अप कोष्चेटा नमर में लग 2 देखते हैं कोश्चन नमर दो देखते हैं लिखा है सेग ठीटा बराबर दो सेग ठीटा बराबर लिखा है दो तो सबसे पहले क्या करेंगे एक कोश्चन नमर खो है तो या तो डारेक्ट इसको मान रख ले से इक होता है कायद दो चैन दो लिखा या तो डारेक्ट उमान रख ले या तो पर बदल ले त्वन होता है एक बड़ा sera को अपार हो जाए एक है इसका होता है एक बट्じ होता है अब दो को यहां लेदेत जिते हैं सफ हो मांन कि इतना वाण कितना हो जागा 60 तिस वो क्या का सकते हैं ठीटा बराबर साथ हन्स तो सबसे में विले क्या की हैं एक बटा कास लिखे हैं कोहसे को TL कास लिख लिए हैं ऐभ इतना essa cette क proprietary को से को हम देख लेते हैं कि कोश्चन वर तीसरा लिखा हुए यम कमान गयात कीजिए गवार नंबर है लिखा हुआ है 3x स्क्वार माइनस 12x प्लस यम बराबर 0 तो सबसे पहले क्या करेंगे इससे तुलना कर लेंगे ax plus ax square plus bx plus c बराबर 0 इससे तुलना कर लेंगे ते बराबर हमारा 3 आ जाएगा अब बराबर तुलना करेंगे तो माइनस बारा जाएगा सी बरावर जोताई हैं होता है सबसे पोर्टेंट वात यह होटी है जब भी ऐसा कोश्यन आता हू si कोई विमान निकालना होता तो सबसे पहले यह लेकर समय को लिखने से समय नगता नहीं है लेकिन बट लिखना पड़ जाता है इससे क्या करेंगे डारिक्टली नहीं करेंगे इससे तुलना करेंगे तुलना करेंगे तो यह बरावर इतना मिल गया अब बी कमान पर आ गया माइनस बारा सी कमान यह आ गया अब इसमें एक बात की ध्यान देनी होती है यम कमान गयात करना है, तो सुत्र विविक्तर का ही लगाएंगे, D बराबर होता है, B स्कॉार माइनस 4 ऐसे, जब यम का बात करें थे, यहाँ पर बगल में 0 कर देना, तो यहां लिखेंगे, B कमान 12 होगे, 12 का स्कॉार माइनस 4, A कमान हो जाएगा 3, 80 का मान गया, बराबर क्या करना, जब कोई मान दिया रहे, तो इधर बराबर करके 0 कर देना, अब 12 का मान जो होता है, टुटली 144 होता है, स्कॉार करेंगे तो, इसका गुड़ा करेंगे 4 ते, 12 गया, 12 गया, अब 12 को उधर बेद देते हैं, 12 बार में कड़ी जएगा, तो यह बराबर कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा, तो इसमें कौन सा सही है, यह सही है, अब कोश्चन आते हैं इस पर, तो यह उपर का मिटा जेते, उपर ही बता देंगे, अब, लिखा एक संभाव ABC का भूजा इतना दिया है, तो पर्तेक सी की लंबाई ग्याद किजिए, तो इसको ग्याद करने के लिए, सबसे पहले क्या करेंगा, संभाव तिर्वूज बना लेंगे, यह भी 2A है, यह भी 2A है, आई यह भी क्या है, 2A है, अब कर एक संभूज ABC है, A, B, C, अब कर आए उसके पर्तेक सी की लंबाई ग्याद किजिए, यहां ससीर से गोणा लेते हैं, 90 अंस का कौण बन जाएगा, अब यह दोनों मिला का 2A है, यहां पर 1A हो जागा, यहां पर 1A हो जाएगा, अब हमको यह लंब ग्याद करना है, तो लंब ग्याद करने का मतलब यह वाला हम ग्याद कर लेंगे, हमारा तैंसर हो जागा यह वाला, तो इसको ग्याद कर लेते हैं, तो सुत्र होता है, पढ़े होंगे हम लोग, काण का स्क्वाइर बराबर होता है, क обязательно कि लंब का perfekt 15 can हम कर अद va Ada कर कि इसको पूलते हैं तो दो-का इसको आज़ाए हूजाइगा दो का स्कुआद अलम्ब नहीं मांण मैं तैसे लिख लेंगे और प्लस अधार का अधार जो है हमारा कितना है पूरे को लेकर नहीं चलना हमको यहां पर O मान लेंगे तो इसमें अधार क्या मिल्ला ए मिल्ला है एका स्क्वाइर इसको स्क्वाइर करेंगे दू दूना चार हो जाएगा चार एक आई स्क्वाइर, यहां लंब हो गया, यहां पर हो गया, एक आई स्क्वाइर करेंगे, एक आई स्क्वाइर, इसको इधर भेज देंगे, ति यह हो जाएगा हमारा चार ए, इसको इधर जब भेजते हैं इस बगल, ति यह माइनस हो जाता है, माइनस है, यहां हो गया की वांडियम हो जाएगा का ळिए लग दो आसंट आस्तथं church square time अरि निम जाएगा तो जाएगा तो चॉनिम आ निकर लेते हैं फिरी एक हाइ स्कौाइर लम भो जाएगा अब इसमस प्रम जाएगा तो एक हॉद इसकौर कॉंड तो यह होटी आएगा यह बाहर निकल आगा करणी में थिरी लिख लो आगे लिख लो पीछे लिख लो तो यह सही हो जाएगा मतलब यह आगे कर लेते हैं आपसर नमबर यह सही हो गया मतलब जब आता है संबाव तिर्वू तो सब भूजा बराबर होती हैं अब यह लंब पुछा है तो ए और ए मिला के टूए हो जाता है लगाएंगे सिस लंब तो एंसर आजाएगा अगला कोश्चन देखते हैं लिखा एक से दस तक का धनात्मक समसंख्याओं के समानतर मादे ग्याद केजिए तो सुत्र होता है कोश्चन अंगा है सुत्र होता है समानतर मादे समानतर माद्य बराबर होता है पदो कायोग बटा पदो की संख्याओं अब पूछा क्या है देख लेते हैं समसंख्या पूछा है कितना तक एक से दस तक एक से दस तक समसंख्या पूछा है समसंख्या दू होता है चार होता है छह होता है आठ होता है दस तक कात दस तक लिख लेते हैं संक्या दू दू चार एक पांच पांच संक्या है टोटल जोडेंगे ती हो जागा आठ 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 आउच्छ होता है कितना 14 14 यह हो जागा है यह और चाव दस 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 बीश तरीस टोटली तीस हो गया बटा पांच पांच चाहिए एंसर आगे अच्छ है इसमें आप से नहीं हो जाएगा अब आते हैं बिंदू पी दो माइनस थ्री अक्यू जो है दस वाई के बीच के मातरक है दस तो वाई कमान ग्याद कीजिए तो इसको पहले सबसे पहले ग्याद कर लेंगे हम लो तो लिखेंगे इसका सुत्र होता है D बराबर होता है काणी में X1 माइनस X2 का होल स्क्वाइर प्लस Y1 माइनस Y2 का होल स्क्वाइर अब यहां से क्या करेंगे यह X1 हो गया यह क्या होगे Y1 यह होगा X2 यह होगे Y2 यह होगे हमारा D तो यहां से लिख लेंगे D कमान कितना 10 है बराबर काणी में X1 कमान कितना 2 है X2 कमान कितना माइनस 10 का होल स्क्वाइर प्लस अब यहां से क्या करेंगे Y2 कमान Y1 कमान लिख लेंगे माइनस 3 वाइटू कमाने वाई का होली स्क्वाइर अब क्या करेंगे दोनों पच्छों में स्क्वाइर कर देंगे पहले इसको क्या करेंगे साल्ब करके स्क्वाइर करते हैं यह जगा माइनस 8 का स्क्वाइर यह जगा माइनस 3 माइनस y का स्क्वाइर दोनों पच्छों में वर्ग करने पर इसका वर्ग करेंगे 10 का स्क्वाइर हो गया हम टोटल इसका भी वर्ग कर लेते हैं जब इसका करेंगे तो 100 हो जाएगा, इसका करेंगे केबल कुछ होने वाला नहीं है, कअड़ी हड़ी आएगी है, इसका स्क्वार करेंगे तो 64 हो गया, यह हो जागा, माइनस 3 माइनस y का whole square अब क्या करेंगे इसको तोड़ेंगे फर्मूले पे पलस भी पे हैं पहले इसको क्या करेंगे इधर बुला लेंगे 64 में से 100 घटा लेंगे अब यहां हो गया माइनस 3 y को whole square दे दिया अब 64 में से यह घटेगा तो माइनस 3 माइनस y का whole square या तो इधर भेज ले या तो तोड़ ले इसको फार्मूले पे या तो इसको square अटा कर ले तो करणी सबसे बढ़िया बेटर है तो काणी लगा зовут है या पर त्री माइनस y इसओं से घटाएंगी। तो प्लस माइनस चर बचेगा यहां होतना माइनस 3 माइनस य आपड़ क्या करेंगे तीन को इधर बें दिन Rica तीन होगे आप प्लस माइनस x बढ़ गर माइनस य हम सिंग अब हम लोग क्या करेंगे एक बोर एक साथ है है एक बड़ इसके साथ पुलस लेते हैं है यह लिख needs वाइनस वाइवर डीवाइव फ़लस लेते हैं तो मैंनम लिस्सु लिया हूं वस 3 plus 6 6 लिया हूं 6-9 हो जागा तो Y पर रो जागा माइनस के इँदर घड़ आ कर देंगे माइनस 9 हो गया एक Y किमान माइनस 9 निकल ला है I एक बर क्या करेंगे हम माइनस ले लेंगे तो माइनस 6 हो गया यहां हो गया वो Y हो गया इसमें से घटाएंगे तो माइनस 3 बचेगा माइनस से माइनस केंसिल हो गया तो वाई पर और कितना गया थ्री आ गया हमारा आपसंज होगा माइनस 9 और 3 होना चाहिए माइनस 9 3 यह वाला सही है यह बिल्कुल आप लोगों बहुत असान तरीके से समझाया हूं अगर आप लोगों को समझ में आता है तो लाइस सब्सक्राइब करते रहा हूं नेक्स वीडियो आप लोगों को जल से ज़एंगे तो मुल बराबर रहते यम का मान गयात किजिए तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग सल्योसन लेंगे इसका बहुत असान तरीके से इसको समझते हैं हम लोग डी बराबर होता है फार्मूला बी स्कॉायर माइनस पर वेसी अभी डी नहीं लिखेंगे कोशन को उताले एक्स स्कॉायर माइनस बारह एक्स प्लस दो बराबर च्यम अब क्या करेंगे सबसे पहले यहां का समीकर्ण लिक लें गे कि जिस से हम लोग तूलना करने एससे कि तूलना करेंगे शीए बराबर तूम हो जाएगा bossy बराबर बार हो जाएगा त्रिक जान लो जब यम कमान पुछता है तो इधर करके 0 लगा देंगे तब बी कमान लिख लेते हैं 12 का स्क्वायर माइनस 4 एक कमान 3 असी कमान 2 यम यहां बराबर 0 बारा का स्क्वायर करेंगे तो 44 हो जाएगा माइनस चारते हैं 12 12 दूना 24 यम बराबर 0 एक बर और देख लेते हैं 4 यह 12 होगा चारते हैं 12 दूना 24 यम अब इसको क्या करेंगे इधर बेज देंगे 344 यहां हो जाएगा मारा 24 यम 14 को नीचे बेज़ते 144 बटा 24 यहां हो गया है यम 12 से काटेंगे तो 12 बार बार में कड़ी आएगा यहां पर 2 बच जाएगा काटेंगे तो फिर कटेगा तो कितना हम 6 बार में कड़ी जाएगा तो यम बराबर कितना अगे एंसर 6 हो गया मान कि लिखने को मिलता है कास स्क्वाइर यहां लिखा है संसर्ट प्यांस यहां साइन टेई संस तिसको क्या करेंगे इसको चेंज कर लेंगे तो लिखेंगे यहां पर साइन कि 10 में इस ऐसा घटाएंगे हम लोग एक मिनट कास स्क्वाइर संसर्ट एसको चेंज करेंगे हम लोग दे जा हुआ है माइनस साइन स्क्वाइर को 23 है कि सबसे पहले क्या करें जब भी घटाने की बात तो चले जा रहे हैं अब यह नब जब लिखा जाता तो यह समय है यहां पर होगा साइन स्कॉर्ण थेज तो साइन और साइन से कटी जाएगा जीरो आ जाएगा दोनों यह क्या एंसर आप नब्बे माइनस यह शुत्र लिख लेना तुम लोग कास नब्बे माइनस ठीटा बराबर होता है साइन ठीटा हम इस तिर्बूज के आदार का लंबाय 14 से मियेयर्म उचाइब-, 7 तरी प्रम गाता होता है कि प्रमूज defenders और में भार होता है एक बटा दो गुड़े अधार गुड़े उच्व आई अब इसी पर रख देंगे एक बटा दो हो गया अधार का मान यहां दिया हुआ है 14 आउचाई का मान वहां दिया है साथ दिया है क्या करेंगे इससे यह कार देंगे इसका गुड़ा कर देंगे साथ से कितना होता है उन्चास जब भी छेत्रफल की बात करें तो हमेशा याद रखना सेमी का स्क्वार कर लेना एंसर तो लिकाए पर्थम अभाज्य पुड़ांकों का माधिका ग्याद कीजिए तो सबसे पहले क्या करेंगे सल्यूसन ले लेंगे हम लोग अभाज्य पुड़ांक किसे करते हैं जो अपने नि नी संक्या से कटे उसए अभ्वाज्य संक्या करते हैं यहां हो गया हो गया किया है यहां हो गया का सुत्र होता है मादिका का सुत्र होता है profit 922 वापद 202 ग Mackie ठीम कमान यह पुट कर देंगे हम लोग यहन कमान कितना 10 है भट्त वापद प्लस 10 बटा दो प्लस 1 वाँ पद बटा दो अब यहां से यह कड़ी जाएगा तो 5 वाँ पद अब यहां से कड़ी जाएगा तो 5 हो जाएगा यहां पर एक मिला के 6 वाँ पद बटा दो अब यहां से का करेंगा उपर चले जाएंगे 1,2,3,4,5, 5 पद हो जाएगा 11, 6 पद हो जाएगा 13, बटा दो, 11 और 13 जोड़ेंगे तो 24 हो जाएगा बटा दो, काट लेंगे, तो आएगा यहां पर लिख देते हैं, काट लेंगे तो 12 आएगा,